Hello everyone, let's learn and grow class में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सिक्स स्टैंडर्ड के इतिहास का लेसन नंबर टू, आखेट खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादन तक। ये जो चैप्टर है ना, हमने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है और ये चैप्टर जो है आज ख़त्म होने वाला है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टॉपिक हमने आज हमने पहले से ही ख़त्म कर लिया है। ठीक है, तो आज हम पढ़ने वाले हैं स्थायी जीवन की ओर, मतलब कि जो भी हमारे खाद्य संग्राहक थे वो स्थायी जीवन की ओर कैसे बढ़े, है ना। तो देखो उन्होंने कैसे बढ़े कि उन्होंने फार्मिंग करना स्टार्ट किया, और फार्मिंग जो है वो एक दो दिन का काम नहीं होता है, महीनों और साल भर का काम होता है। तो इसके लिए उनको लंबे समय के लिए एक ही प्लेस पे रहना पड़ता था। तो इस प्रकार से इनका स्थायी जीवन शुरू हुआ। चलिए देखते हैं। तो जो पुरातत्व वाले हैं ना, उनको कुछ पुरास्थलों में, पुरास्थल का मतलब होता है जहाँ पर कुछ अवशेष मिले हैं, मतलब हड्डियाँ मिली हैं, अनाज के दाने मिले हैं, झोपड़ियाँ मिली हैं, घर मिले हैं, ठीक है। तो कुछ पुरास्थलों में क्या मिला है उनको, झोपड़ियाँ मिली हैं और घरों के निशान भी मिले हैं, ठीक है। जैसे कि एक प्लेस है बुर्ज होम, ठीक है, बुर्ज होम जो कि कहाँ पर है, कश्मीर में है। और वहाँ पे क्या मिला है, लोग जो है ना, ऐसा एक एविडेंस मिला है जिससे पता चलता है कि जो लोग हैं वो गड्ढे के नीचे घर बनाते थे। समझ यहाँ पे गड्ढा है ना, तो उसके अंदर वो क्या करते थे, घर को बनाते थे, जिससे क्या कहा जाता है, गर्तवास कहा जाता है। ये इम्पोर्टेंट है, आप लिख लीजिएगा कि गड्ढे के अंदर घर बनाने को क्या कहा जाता है, गर्तवास कहा जाता है। और वो कहाँ पर बनता था, कश्मीर में बनता था, ठीक है। और उसमें अंदर उतरने के लिए सीढ़ियाँ भी बनाई होती थी, ठीक है। इसमें ये अंदर क्यों बनाते थे, क्योंकि ठंड के मौसम में उन्हें सुरक्षा मिलती होगी, इसलिए वो गड्ढे के अंदर अपना घर बनाया करते थे, है ना। बहुत सारे जो पुरातत्व वाले हैं ना, को झोपड़ियों के अंदर और झोपड़ियों के बाहर दोनों ही स्थानों पर आग जलाने की जगह मिली है। मतलब ऐसे एविडेंस मिले हैं जहाँ पर आग जली है, घर के अंदर भी और घर के बाहर भी आगे जली है। तो ऐसा लगता है कि मौसम के अनुसार ये क्या करते होंगे, घर के अंदर और घर के बाहर खाना पकाते होंगे। फॉर एग्जाम्पल गांव में भी जब गर्मी का मौसम होता है तो खाना ना घर के बाहर ही बनाते हैं लोग, है ना। बट वही अगर ठंडी का मौसम है या बारिश का मौसम है तो घर के अंदर खाना बनाते हैं। तो हो सकता है कि मौसम के अनुसार वो अंदर और बाहर खाना बनाते होंगे, है ना।
चलो नेक्स्ट, बहुत सारी जगहों से पत्थर के औजार भी मिले हैं, है ना, पत्थरों के बहुत सारे औजार मिले हैं और इनमें से कई ऐसे हैं जो कि पुरा पाषाण युगीन उपकरणों से भिन्न हैं। तो बहुत सारे पत्थर के औजार तो मिले, बट ये पुरा पाषाण काल में जो पत्थर मिले उनके कंपैरिजन में काफ़ी अलग है, ठीक है। तो ये पत्थर अलग होने के वजह से इसको क्या नाम दे दिया गया, इसे नवपाषाण युग मान लिया गया, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या किया गया है कि जो पत्थरों से बनाए गए जो औजार हैं वो पूरा पाषाण काल के कंपैरिजन में डिफरेंट है, इसलिए उसको क्या मान लिया गया, नवपाषाण मान लिया गया, ठीक है। इनमें से औजारें भी हैं जिनकी धार को और अधिक पैना करने के लिए उन पर पॉलिश चढ़ाई जाती थी, ठीक है। आपने ओखली तो सुना ही होगा ना, ओखली ऐसा होता है, इसके ऊपर ठक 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 करके मारते हैं। और मूसल, मूसल का उपयोग जो होता है मसाले वगैरह पीसने में किया जाता है, है ना, मूसल बोलते हैं ना, ये भी कुछ ऐसा और ऐसा कुछ होता है। और एक लेडी यहाँ पे खड़ी होगी और उसके हाथ में इतना बड़ा डंडा होगा और उससे ठक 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 मार मार के मसालों को पीसते थे, है ना। तो अनाज तथा वनस्पतियों से जो प्राप्त चीज़ें हैं उनको पीसने के लिए ओखली और मूसल का इस्तेमाल किया जाता था। हज़ारों साल बाद भी आज भी ओखली और मूसल का प्रयोग अनाज पीसने के लिए किया जाता है। उसी तरह से अगर प्राचीन प्रस्तर युगीन औजारों का निर्माण और प्रयोग लगातार होता रहा है। कुछ औजारें जो हैं वो हड्डियों से भी बने होते थे। आप ये इस फोटो में देख सकते हैं कि जो पत्थर है वो कैसे अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट शेप में है, है ना। चलिए आगे देखते हैं। तो नवपाषाण युग जो है ना, जिसमें पत्थर जो है अलग-अलग तरीके से मिले, तो नवपाषाण युग जो है उसमें पूरा स्थलों से कई प्रकार के मिट्टी के बर्तन भी मिली हैं, ठीक है। और कभी-कभी इन पर अलंकार भी, अलंकरण भी किया गया है, मतलब कि डिज़ाइन वगैरह भी किया हुआ है, है ना। और बर्तनों का उपयोग जो है किस लिए करते होंगे, कोई भी चीज़ को रखने के लिए इसका इस्तेमाल करते होंगे, है ना। और इसके बाद धीरे-धीरे जो है लोग बर्तनों का प्रयोग खाना बनाने के लिए भी करने लगे, है ना। जैसे कि देखो हम लोग भी तो खाना बनाने के लिए बर्तनों का इस्तेमाल करते हैं, है ना। इसके बाद चावल, गेहूँ तथा दलहन जैसे जो अनाज होते हैं ना, अब आहार का बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा बन गया है, है ना। इसके साथ-साथ अब लोग जो है वो कपड़े भी बुनने लगे हैं और कपड़े जो है वो कपास से बनते हैं, तो कपास की खेती भी लोग करने लगे हैं, है ना। तो इतने सारे परिवर्तन देखने को मिले हैं, है ना। अब देखो, अब क्या ये परिवर्तन सारे जगह पे एक साथ ही हो रहे होंगे?
सारे जगह पे, मतलब पूरे इंडिया में एक ही साथ में परिवर्तन हो रहा था? तो बिल्कुल भी नहीं, है ना, क्योंकि जो परिवर्तन है वो हर अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग हो रहे थे। एक तरफ कई जगहों पर स्त्री पुरुष शिकार कर रहे थे, भोजन संग्रह कर रहे थे, है ना। वहीं पर अन्य लोगों ने हजारों सालों के दरमियान धीरे-धीरे खेती करना स्टार्ट किया, पशुपालन को अपना लिया, है ना। और बहुत जगह पर लोग मौसम के मुताबिक बदल बदल कर अपनी जीविका भी चलाया करते थे। मौसम के अकॉर्डिंग वो क्या करते थे, अनाज को बोया करते थे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है आपका टॉपिक, सूक्ष्म निरीक्षण। बहुत बारीकी से निरीक्षण किया गया है। और ये कहाँ की स्टोरी है, मेहरगढ़। मेहरगढ़ की ये स्टोरी है जहाँ पर जीवन और मृत्यु के बारे में बताया गया है। तो ये मेहरगढ़ के घर का फोटो है, आप देख सकते हो। और आप अपने घर के घर को कंपेयर भी कर सकते हो, क्या आपका घर भी इस घर की तरह ही है, ठीक है। तो अगर आप मानचित्र दो में देखोगे ना तो आपको मेहरगढ़ मिल जाएगा, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा, मेहरगढ़ को ढूंढ लीजिएगा, ओके। यह जो है ना ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है, ठीक है। तो हरा भरा ये समतल, समतल स्थान है जो कि ईरान जाते वक्त पड़ता है, ओके। मेहरगढ़ जो है ना संभवतः एक ऐसा स्थान है जहाँ स्त्री और पुरुषों ने इस इलाके में सबसे पहले जौ बोया और गेहूं उगाना और भेड़ बकरियों को पालना सीखा था, ठीक है। अगर यहाँ की बात करें तो यहाँ पर विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियाँ भी मिली हैं, ठीक है। इसके अलावा इनमें हिरण तथा सुअर जैसे जंगली जानवरों तथा भेड़ बकरियों की भी हड्डियाँ मिली हैं, ठीक है। मेहरगढ़ में इसके अलावा चौकोर तथा आयतकार घरों के अवशेष मिले हैं। मतलब घर कैसे मिले, ऐसे चौकोन या तो फिर ऐसे आयतकार, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो। तो ये जो घर है ये चौकोन शेप में है, है ना। तो ऐसे अवशेष मिले हैं। घर कैसे हैं, चौकोन और आयतकार शेप में घर है, ठीक है। प्रत्येक घर में चार या उससे ज़्यादा क्या है, कमरे हैं, जिनमें से कुछ हो सकते हैं कि भंडारण के काम में आते होंगे। जैसा स्टोर रूम होता है ना हमारे घरों में, ऐसा कुछ होगा, ठीक है। इसके अलावा मेहरगढ़ में ये एक और बात पाई गई है कि मृत्यु के बाद मृतक के सगे संबंधी जो है ना उसके प्रति सम्मान जताते हैं और लोगों की ऐसी आस्था है कि मृत्यु के बाद भी जीवन होता है। तो इसलिए ये क्या करते हैं, उसके कब्रों में मृतकों के साथ में कुछ सामान भी रख जाते हैं। उनको ऐसा लगता है कि मरने के बाद वो व्यक्ति उस चीज़ को खा लेगा जब भी उसको भूख लगेगा तब, ठीक है। तो मेहरगढ़ में ना ऐसी कब्रें मिली है जहाँ पर जहाँ पर एक कब्र में एक मृतक के साथ बकरी को रखा गया है, मतलब बकरी को दफनाया गया है। आप इस फोटो में देख सकते हो। तो ये जो आदमी को दफनाया गया है उसके बाजू में एक बकरी को भी दफनाया गया है। इनका ये मानना है कि परलोक में मृतक को खाने के लिए ये रखा गया है, ठीक है, कि परलोक जब चला जाएगा तो उसको भूख लगेगी तो ये क्या खाएगा, तो इसी एनिमल्स को ये खाएगा, ठीक है। इसके अलावा मटके में पानी वगैरह भी रखा करते थे। तो ये कहाँ का चित्र है, मेहरगढ़ की कब्र का चित्र है, है ना। और बकरी के कंकाल को भी आप लोग पहचान सकते हो, यहाँ पे दो कंकाल बनाए गए हैं। तो ये है मेहरगढ़ की स्टोरी और अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग लोगों की स्टोरी, किस प्रकार से वो हंटर्स गैदरर्स से, मतलब कि खाद्य संग्राहक से कृषक बने और पशुपालन बने, है ना। तो ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म होता है। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, लाइक कमेंट शेयर भी कीजिएगा, ताकि आपको सारे N C E R T regarding solutions इस चैनल पे मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much everyone.